Hello guys, welcome back to my channel Easy Learning with Himaal. So guys, आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ article writing, जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका राइटिंग सेक्शन का। ठीक है, फाइव मार्क्स का भी आता है कुछ कुछ ग्रेड्स में, टेन मार्क्स का भी आता है, इसलिए आर्टिकल को समझना बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आर्टिकल क्या होता है, आर्टिकल का फॉर्मेट क्या होता है और कौन सी इंपॉर्टेंट टिप्स हमें फॉलो करनी है आर्टिकल लिखते वक्त। और उसके बाद मैं आपको खुद एक सॉल्ड एग्जाम्पल करके दिखाऊंगा जिससे कि आपको पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा article writing कैसे करते हैं। तो सबसे पहली बात होती है कि आर्टिकल होता क्या है। So an article is a written work published in a print और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। मैगजीन में, न्यूज़पेपर में, ठीक है, प्रिंट या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में पब्लिश किया जाता है। आर्टिकल्स हमारे जनरली कहाँ पे आते हैं, या तो अपने मैगजीन में देखे होंगे या तो न्यूज़पेपर्स में देखे होंगे। It may be for the purpose of, अब ये आर्टिकल्स लिखे क्यों जाते हैं? प्रोपोगेटिंग न्यूज़, कोई न्यूज़ हाईलाइट कर रहे हो, कोई एकेडमिक्स एनालिसिस कर रहे हैं, कोई डिबेट या किसी भी एक सोशल इशू से रिलेटेड, एनवायरमेंटल इशू से रिलेटेड टॉपिक्स पे हम आर्टिकल्स लिखते हैं। So generally it is a piece of writing, piece of writing है जो पब्लिश की जाती है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, लाइक your newspaper और मैगजीन। तो मैंने आपको ओवरऑल बता दिया कि आखिर आर्टिकल होता क्या है, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन अगर आप एग्जाम में करते हो, कोई भी राइटिंग स्किल करते हो, तो उसके बारे में पहले पता होना ज़रूरी है कि वो होता क्या है। उसके बाद हमें फॉर्मेट देखना चाहिए। तो फॉर्मेट मैं आपको बता दूं बहुत सिंपल है। इवन paragraph writing के लिए भी आप ये फॉर्मेट यूज़ कर सकते हो, बट वहाँ पे डिफरेंस ये है कि paragraph writing में एक ही पैराग्राफ लिखते हैं, यहाँ पे तीन लिखते हैं। तो अगर आप paragraph writing के पर्पस पे वीडियो देख रहे हो तो भी आपको हेल्प करने वाली है। और paragraph writing में बाय लाइन नहीं आती, बस ये डिफरेंस है। तो चलो अब आर्टिकल की बात करते हैं। तो सबसे पहले सेंटर में ऊपर हेडिंग आएगी, हेडिंग के नीचे हम बाय लाइन लिखेंगे और उसके बाद बॉडी आएगी जो तीन पैराग्राफ में डिवाइड होगी। ठीक है, सिंपल फॉर्मेट है। सबसे पहले बात करते हैं हेडिंग कैसे लिखनी है। Catchy and not more than five to six words. तो ज़रूरी नहीं है आप सारे कैपिटल में लिखो पूरी पूरी हेडिंग, वो ज़रूरी नहीं है, आप रनिंग हैंड में लिख सकते हो, सिर्फ फर्स्ट लेटर कैपिटल लिख सकते हो, बट कैची होनी चाहिए, मतलब इंटरेस्टिंग हेडिंग होनी चाहिए। मतलब हेडिंग देख के हमें एक्चुअल में पता चल जाए थोड़ा बहुत कि आर्टिकल किस बारे में है। ऐसा नहीं हो कि हेडिंग आपकी बहुत ही एकदम ऑफ पॉइंट है, जिसको जो कोई कनेक्शन ही नहीं आर्टिकल से है, बहुत कम कनेक्शन। तो बेसिकली कैची हेडिंग रखना, ठीक है। और हेडिंग बहुत लंबी नहीं होनी चाहिए, पाँच छः वर्ड्स मैक्स होने चाहिए, उससे ज़्यादा लंबी हेडिंग नहीं होनी चाहिए। And try to be creative, ठीक है। ज़रूरी नहीं है आर्टिकल से ही उठा के आप वहाँ एग्जैक्ट वर्ड्स लिख दोगे, आप हेडिंग अपनी तरफ से भी बना सकते हो, बट वो कैची होनी चाहिए। तो आप क्रिएटिविटी अपनी हेडिंग में दिखा सकते हो। उसके बाद बाय लाइन, बाय लाइन कुछ भी नहीं है, हेडिंग के नीचे हम लिखते हैं बाय और आगे नाम लिख देते हैं, नेम ऑफ द पर्सन जो आर्टिकल लिख रहा है। ये 90% केसेस में आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, अगर नहीं गिवन है तो अपनी पर्सनल डिटेल्स लिखने की जरूरत नहीं है, एक्स वाई जेड आप लिख सकते हो। तो बाय लाइन बेसिकली वो पर्सन का नाम है जो आर्टिकल लिख रहा है। उसके बाद बॉडी, तो बॉडी को थ्री पैराग्राफ्स में डिवाइड किया जाता है। तो सबको इसी में दिक्कत होती है यार बॉडी कैसे लिखें, तो कोई टेंशन नहीं है, मैं आपको तीनों पैराग्राफ्स में बताने वाला हूँ कैसे लिखना है, और फिर एक सॉल्ड एग्जाम्पल भी दिखा दूंगा जिससे कि आपका पूरा टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
सो, सबसे पहले बात करते हैं पैराग्राफ वन। पैराग्राफ वन में क्या लिखना है? Begin with a short introduction of the topic. Topic को थोड़ा इंट्रोड्यूस करो, थोड़ा सा बताओ कि टॉपिक किसके बारे में, बट वो इंट्रोडक्शन शॉर्ट होनी चाहिए। ये नहीं कि पूरे टॉपिक की डिटेल्स आपने उसी पैराग्राफ में लिख दिए, नहीं, सिर्फ इंट्रोड्यूस कर दो कि टॉपिक किस बारे में है। Briefly tell what article is about, giving some quotations. कोई कोटेशंस दे सकते हो, कोई फैक्ट्स लिख सकते हो to arouse the interest of the readers. For example, for example आपको पोल्यूशन पे आर्टिकल आ गया, तो पोल्यूशन से रिलेटेड आपको कुछ फैक्ट पता है कि कितना, अ, एयर पोल्यूशन होता है या कौन सी गैसेस मेजरली आजकल एयर पोल्यूशन कर रही हैं, जो भी आपको, अ, फैक्ट पता है, या जैसे कोरोना वायरस या कोई पैंडेमिक सिचुएशन जो हमारी चल रही है, इससे रिलेटेड कोई आर्टिकल आ जाता है तो आपको नंबर ऑफ केसेस का कोई फैक्ट पता है, तो अगर आप फैक्ट लिख दोगे स्टार्टिंग में कोई, तो आपका जो पैराग्राफ है वो काफ़ी अच्छा आ जाएगा। अगर नहीं पता आपको फैक्ट तो don't worry, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिंपली इंट्रोड्यूस कर दो टॉपिक कि आर्टिकल किसके बारे में। उसके बाद पैराग्राफ टू, ये आपका मेजर पैराग्राफ होगा। देखो पैराग्राफ वन और पैराग्राफ थ्री आपके छोटे-छोटे पैराग्राफ होंगे, बट जो मेजर पैराग्राफ होगा, जो मेन आपकी, अ, बॉडी होगी वो पैराग्राफ टू होगी। यहाँ पे आपको कंप्लीट एनालिसिस करना है सब्जेक्ट मैटर इन क्वेश्चन, जो क्वेश्चन में दी है उसको कंप्लीट उसके बाद में डिटेल में लिखना है। यहाँ शॉर्ट नहीं लिखना है, आपको लॉन्ग पैराग्राफ लिखना है, सारी डिटेल्स मेंशन करनी है। और क्वेश्चन में आप जितना क्रिएटिव हो सकते हो, जितना उसके बारे में सोच सकते हो, वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिख दो। अब यहाँ भी कंफ्यूज हो, कंफ्यूजन होती है कि आखिर क्या लिखें, तो मैंने वो भी सेग्रीगेट कर दिया आपको बताने के लिए। फॉर एग्जाम्पल टाइप्स, अगर जो आपका टॉपिक है उससे रिलेटेड कोई टाइप्स एग्जिस्ट कर रही हैं तो वो लिख दो। लाइक कोरोना वायरस से रिलेटेड आ जाता है, अगर आपको और भी वायरसेस के बारे में पता है तो आप बता सकते हो कि there are different types of viruses, but in this article we are talking about corona virus. Pollution पे आता है तो आप टाइप्स ऑफ पोल्यूशन के बारे में बता सकते हो कि there are different types of pollution, soil pollution, water pollution, air pollution. उसके बाद करंट सिनेरियो, जो भी टॉपिक है, जनरल ऐसे टॉपिक्स आते हैं जिसका कोई ना कोई करंट सिनेरियो होता है कि आजकल उसका इंपैक्ट क्या है हमारे एनवायरनमेंट पे, कि आजकल करंट सिनेरियो क्या चल रहा है, ठीक, ठीक है। अगर कोई सोशल इशू से रिलेटेड है तो उसकी आजकल करंट सिनेरियो कैसा है, कितना इंपैक्ट हो रहा है। देन एडवांटेज और डिसएडवांटेज, अगर कोई ऐसा टॉपिक है जिसके डिसएडवांटेज नहीं है तो सिर्फ एडवांटेज लिख दो, अगर डिसएडवांटेज, अ, भी है तो दोनों लिख दो। जैसे पोल्यूशन आता है तो पोल्यूशन के हम एडवांटेज तो नहीं लिखेंगे, पोल्यूशन के हम डिसएडवांटेज लिखेंगे, ठीक है। तो एडवांटेज डिसएडवांटेज मेंशन कर दो, कॉज और इफेक्ट मेंशन कर दो कि वो चीज़ जो जिसके बारे में लिख रहे हैं उसके रीजंस क्या है और उसका इफेक्ट क्या है। फॉर एग्जाम्पल कोरोना वायरस के बारे में आता है तो कोरोना वायरस के रीजंस क्या हैं, एक डेडली वायरस है, ठीक है। अगर आपको उसके बारे में और रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पता है तो वो लिख दो। उसके इफेक्ट्स क्या हैं, कितने लोगों की डेथ हुई है, ठीक है, अ, लोगों की जॉब्स गई हैं, इकोनॉमी डाउन हो गई है, तो ये सारे इफेक्ट्स हो गए। सिमिलरली पोल्यूशन के कॉजेज़ क्या है, जो लोग पानी, इंडस्ट्रीज़ का सारा वेस्ट पानी में डालते हैं, जो गाड़ियाँ चल रही हैं, ये सारे कॉज आ गए। और इफेक्ट क्या है, fishes are dying in water, humans are having lung, lung diseases, then asthma, ये सब चीज़ें हो रही हैं, तो इसके इफेक्ट आ गए।
उसके बाद एनी अदर रिलेटेड इंफॉर्मेशन, देखो टॉपिक डिफरेंट डिफरेंट आ सकते हैं, तो और कोई भी अगर इसके अलावा रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो भी आप पैराग्राफ टू में लिख दोगे। उसके बाद हम बात करते हैं पैराग्राफ थ्री की, और ये हमारा कंक्लूडिंग पैराग्राफ होगा, छोटा सा पैराग्राफ होगा, steps taken to improvise the situation, कि छोटे सा आप एंड में लिख दोगे कि कौन से स्टेप्स हम ऐसे ले सकते हैं कि हम इस सिचुएशन को और अच्छे से इंप्रूव कर पाएँ, क्या हमारे प्रिडिक्शंस है, अगर कोई प्रिडिक्शंस है कि फ्यूचर में इसका इंपैक्ट क्या होने वाला है, जो करंट सिनेरियो तो आपने पैराग्राफ टू में लिख दिया, अब इसका इंपैक्ट फ्यूचर में कैसे होने वाला है। फॉर एग्जांपल अगर पोल्यूशन है तो हम प्रिडिक्शन दे दें कि अगर इसी तरीके से ऑटोमोबाइल्स चलती रही तो आगे जाके to twenty to thirty years के बाद everyone would have lung diseases, ठीक है, everyone will have breathing issues. तो कोई प्रिडिक्शंस है तो वो आप दे सकते हो, या कोरोना वायरस से रिलेटेड प्रिडिक्शन है कि आगे जाके एक बार हमारी अब वैक्सीन रेगुलर हो गई फॉर एग्जांपल, तो उसके बाद जो ये वायरस है ये स्टॉप हो जाएगा, ये स्प्रेड नहीं होगा या क्योर हो जाएगा लोगों के लिए। तो ये आपने कुछ प्रिडिक्शंस देनी है और ये सारी चीज़ें आपकी शॉर्ट और प्रिसाइज होनी चाहिए, ठीक है। तो पैराग्राफ वन छोटा लिखना है, टॉपिक को इंट्रोड्यूस करो। पैराग्राफ टू में अगर कोई टाइप्स हैं वो लिख दो, क्या करंट सिनेरियो चल रहा है, कोई एडवांटेज डिसएडवांटेज है वो लिख दो, क्या रीजंस हैं, क्यों वो कॉज हुआ, क्या उसके इफेक्ट हैं, या जो भी एनी अदर रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो आप लिख सकते हो, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है आपका टॉपिक इसी से रिलेटेड आएगा, पोल्यूशन या आपका ये कोरोना वायरस है, मैं सिर्फ EXAMPLE दे रहा हूँ। अब जो मैंने EXAMPLE लिया हुआ है सॉल्ड EXAMPLE, वो डिफरेंट, वो एक तरह से एक सोशल इशू टाइप EXAMPLE है, तो वो मैंने एक डिफरेंट EXAMPLE लिया है जिससे कि आपको अच्छे से समझ आ जाए पूरा आर्टिकल। और पैराग्राफ थ्री में आपको कोई स्टेप्स जो आप ले सकते हो सिचुएशन को इंप्रूव करने के लिए, प्रिडिक्शंस और शॉर्ट और प्रिसाइज होना चाहिए। तो अब इसका एक सॉल्ड EXAMPLE देखते हैं, और उससे पहले गाइज मैं आपको बताने वाला हूँ Unacademy लर्निंग ऐप पे के बारे में। So guys my name is Himal Sharma और मैं खुद Unacademy एजुकेटर हूँ। तो अगर आप मुझसे राइटिंग स्किल्स, ग्रामर पढ़ना चाहते हैं, इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं Unacademy पे, तो मैं डेली लाइव क्लासेस लेता हूँ, ठीक है। मैंने डिटेल में वहाँ पे ग्रामर पढ़ाई है, और भी डिफरेंट एजुकेटर्स हैं जो सारे के सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं। और मैं आपको बता दूँ, Unacademy promotes a lot of free education, ठीक है। तो डेली Unacademy में हंड्रेड्स ऑफ लाइव क्लासेस होती हैं जो टोटली फ्री हैं, मेरी भी क्लासेस होती हैं। तो अगर आप पढ़ना चाहते हो तो सिंपली Unacademy आप डाउनलोड कर लो। कुछ क्लासेस के लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप उस लिंक को क्लिक करोगे और अगर आपने ऐप डाउनलोड करके साइन अप किया होगा तो सिंपली वो आपसे एक इनवाइट कोड मांगेंगे। They will only ask one invite code. तो आपको यहाँ पे कोड एंटर करना पड़ेगा। मैं आपको वो कोड बता देता हूँ, EASYHIMAAL। इसके अलावा आपको कुछ नहीं पे करना। एक बार आपने कोड एंटर कर लिया, आप सारे फ्री फीचर्स में पार्टिसिपेट कर सकते हो, क्विजेस दे सकते हो फ्री ऐप पर, और लाइव क्लासेस अनलिमिटेड अटेंड कर सकते हो, चाहे आप किसी भी ग्रेड में हो, जिस मर्जी ग्रेड में हो, डेली अनलिमिटेड लाइव क्लासेस होती हैं, हर टाइम लाइव क्लासेस चलती रहती है, तो आप फ्री लाइव क्लासेस अटेंड कर सकते हो। तो ये वाला इन्वाइट कोड याद रख लेना, EASYHIMAAL। जब आप ये इनवाइट कोड डाल दोगे तो आपका फ्री प्लान अनलॉक हो जाएगा। जैसे मैंने क्लास टेंथ के लिए यहाँ पे कुछ क्लासेस बताई हुई हैं जो मैं खुद लेता हूँ, उसी उसी तरह से डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड्स की डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस होती है। कुछ ग्रामर की क्लासेस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, ठीक है। अगर आप मेरी क्लासेस देखना चाहते हैं ग्रामर की, बहुत डिटेल में सारे टॉपिक्स कराए हैं, टेंसेस, मॉडल्स, determiners, सब कुछ, ठीक है, तो ज़रूर चेक कर लेना, ठीक है। And remember this code EASYHIMAAL. चलो अब article writing का ये सॉल्ड एग्जाम्पल कर लेते हैं। Parents today are facing a major problem with their children. They waste most of their time on Facebook and other social networking sites. ठीक है, तो अब यहाँ पे सोशल नेटवर्किंग साइट्स का इशू है आर्टिकल में कि बच्चे पूरा दिन Facebook और बाकी, अ, सोशल मीडिया पे लगे रहते हैं। Due to this their studies and other important activities are neglected, जिसकी वजह से उनकी स्टडीज़ निग्लेक्ट हो रही हैं और बाकी एक्टिविटीज़ निग्लेक्ट हो रही हैं। Write an article on this issue. You are Rohit Riya Gupta. तो देखो आपको बाय लाइन दे दी है, किसने लिखा है, Rohit. If you are a boy तो रोहित लिख दो, गर्ल हो तो रिया लिख दो। शुरू करते हैं। अब देखो चार वर्ड्स का, चार वर्ड्स का टॉपिक लिया, हेडिंग डाली है, कैची है और एग्जैक्टली समझ आ रहा है कि आर्टिकल किसके बारे में, चिल्ड्रन एंड सोशल मीडिया, कि बच्चे किस तरह से आजकल सोशल मीडिया यूज कर रहे हैं। और नीचे देखो बाय लाइन सेंटर में, ये देखो आपने सेंटर में पहले अपनी हेडिंग लिखी है, हेडिंग के नीचे इन बिटवीन सेंटर से लिखा है बाय रोहित गुप्ता। इसके बाद आपने एक लाइन छोड़ देनी है, फिर पैराग्राफ्स के बीच में लाइन नहीं छोड़नी है। पैराग्राफ्स कैसे चेंज करने हैं मैं आपको बता दूंगा। फॉर एग्जांपल आपका पैराग्राफ वन यहाँ पे खत्म हो गया तो पैराग्राफ टू यहाँ से शुरू कर दो, इसके आगे से नहीं नेक्स्ट लाइन से शुरू कर दो। अगर आपका पैराग्राफ वन बिल्कुल एंड में खत्म होता तो पैराग्राफ टू आप यहाँ मिडल से शुरू कर दे, तो लाइन मत छोड़ो। मैं आपको बोलूँगा कि डिफरेंस दिखा दो दोनों पैराग्राफ के बीच में, ठीक है। तो से-, सेंटर से शुरू कर दो सेकंड पैराग्राफ, या अगर फर्स्ट पैराग्राफ आपका सेंटर में खत्म हुआ तो सेकंड पैराग्राफ नीचे वाली लाइन से शुरू कर दो। तो इस तरह से आपने पैराग्राफ चेंज करने हैं। अब देखो paragraph one, social media has taken today's youth by storm. Teenagers go crazy over it and spend most of the time in socializing on these sites. At the same time parents are always worried for their children. तो हमने एक इंट्रोडक्शन दे दी कि एक्चुअल में आर्टिकल किसके बारे में है, कि बच्चे पूरा दिन they are crazy about the social media, ठीक है, और वो, अ, इसी पे लगे रहते हैं पूरा दिन, यही यूज़ करते रहते हैं, और जो पेरेंट्स हैं वो काफ़ी परेशान रहते हैं बच्चों से इससे रिलेटेड, ठीक है। तो ये हमने इंट्रोडक्शन दे दी। अब हम इसी इशू को एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है, एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, ठीक है, करंट सिनेरियो, जो मैंने आपको सारा पैराग्राफ टू में बताया था वो हम इसमें इंक्लूड करेंगे। Social media has both pros and cons. Pro होता है एडवांटेज, कॉन होता है डिसएडवांटेज, ठीक है। Let us take the positive aspect first. Social networking site spend, uh, spread news faster than any other media. तो पहले देखो एडवांटेजेस मेंशन किए हैं कि सोशल नेटवर्किंग साइट बहुत जल्दी न्यूज़ ट्रांसफ़र करती है compare to any other media. These sites are best source of news. News हमें बहुत जल्दी मिल जाती है। They help a student to do better at school, पढ़ाई में हेल्प हो जाती है काफ़ी। People can connect their family and friends living abroad, और लोग अपने फैमिली फ्रेंड्स को भी कनेक्ट कर पाते हैं जो अब्रॉड में रह रहे हैं, ठीक है। बट अब हमें बेसिकली क्या बच्चों से रिलेटेड बताना है, तो अब हम फिर से टॉपिक अपना चिल्ड्रन पे ही फिक्स रखेंगे। But it has disadvantages too.
यही टॉपिक था ना, तो बेसिकली हम बताएंगे चिल्ड्रन स्टूडेंट्स की लाइफ में क्या-क्या डिसएडवांटेजेस हैं। Students waste time by playing games and socialising, children spend less time in face to face interaction, it also affects their activities and health. तो बहुत सिंपल हमने पैराग्राफ 2 बताया। बेसिकली सोशल मीडिया का करंट सिनेरियो भी बता दिया, एडवांटेज और डिसएडवांटेज में बता दिया आजकल सोशल मीडिया कैसे यूज हो रहा है, एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज क्या है, ठीक है। तो हमने बहुत आराम से एक छोटे से पैराग्राफ में एक्सप्लेन कर दिया। अब paragraph 3, excess of everything is bad. अब थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी बनाना है तो ये हमें कॉमन कोट पता है, excess of everything is bad, उसी तरह से excess use of social media is also bad. They should limit the access to social media, they should be made aware of the pros and cons before they indulge in it, कि उनको बताना चाहिए, ठीक है, प्रोज एंड कॉन्स के बारे में उनको पता होना चाहिए बिफोर वो ये सोशल मीडिया यूज़ करें। So that was all about your article writing. और गाइज मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, कोई भी अपने मनपसंद, अ, टॉपिक पे आर्टिकल लिखो और मुझे Email कर दो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Email आईडी है, या Instagram पे भेज दो मुझे, Telegram पे भेज दो और मुझे Email कर दो, ठीक है। मैं आपका आर्टिकल चेक करके आपको रिटर्न बैक करूँगा। So thank you guys for watching my video. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक कर दो, कमेंट कर दो, कोई भी डाउट है तो वीडियो को शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और चैनल के बारे में भी अपने दोस्तों को बता दो गाइज, और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर देना जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की भी अपडेट मिल जाए। और मुझसे Unacademy पे पढ़ने चाहते हो तो क्लास का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, फ्री क्लासेस हैं, ऐप डाउनलोड कर लो और सिर्फ इनवाइट कोड मेरा याद रख लेना EASYHIMAAL। और Telegram, Instagram और Email आईडी के लिंक सारे मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, so check the description box also. Thank you guys, have a nice day. जल्दी से मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ।